Hello guys, welcome back to my new video. दोस्तों आज की इस वीडियो में हमने आपको Instagram का कुछ बेसिक स्टोरी सेटिंग्स बताया है। सो आप इस वीडियो को पूरा एंड तक देखना। जो मैंने आपको इस वीडियो में Instagram का स्टोरी सेटिंग्स दिखाया है वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आप Instagram यूज़ करते हो, Instagram पे स्टेटस लगाते हो, कुछ मैंने शॉर्टकट ऑप्शन भी बताया है इस वीडियो में। साथ ही दोस्तों बहुत से लोगों को इंस्टाग्राम स्टोरी पे मेंशन करने में प्रॉब्लम हो जाती है या फिर मेंशन नहीं हो पाता है, तो इन सभी के बारे में बताया हूँ इस वीडियो में। सो आप इस वीडियो को पूरा एंड तक देखो। वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक और शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
दोस्तों हमें Instagram के एप्लीकेशन को ओपन करना है। Instagram एप्लीकेशन को ओपन करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे स्टोरी दिखाई दे रहा होगा, इस पर आपको क्लिक कर लेना है। स्टोरी पे क्लिक करने के बाद थ्री डॉट मिलेगा, इस पर क्लिक करके और आपको दोस्तों यहाँ पे ये देखो स्टोरी सेटिंग वाला एक ऑप्शन आपको यहीं पे मिलेगा, आपको इस ऑप्शन पे क्लिक करना है। अब दोस्तों यहाँ पे कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट आपको सेटिंग मैं बता रहा हूँ, जिसे दोस्तों आप चाहो तो आप कर सकते हो। सबसे पहले तो दोस्तों यहाँ पे हाइड स्टोरी फ्रॉम, आप कितने जैसे आप स्टोरी जो है अपना, ठीक है, किसे दोस्तों आप हाइड करना चाहते हो उसे आप यहाँ पे क्लिक करके सेलेक्ट कर सकते हो। यहाँ पे दोस्तों जिसका नाम आप जैसे जिसको भी आप सेलेक्ट करोगे, जिस पे टिक कर दोगे इस तरीके से, वो दोस्तों यहाँ पे आपकी इंस्टाग्राम स्टोरी से हाइड हो जाएगा, मतलब आपका स्टोरी वो नहीं देख पाएगा। उसके बाद है यहाँ पे क्लोज़ फ्रेंड। आप दोस्तों क्लोज़ फ्रेंड को ऐड करना चाहो तो आप उन्हें भी यहाँ पे ऐड कर सकते हो। नीचे आप देखो इस तरीके से क्लिक करके डन कर दो तो ये दोस्तों आपके क्लोज़ फ्रेंड में ऐड हो जाएंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे रिप्लाई मैसेज, जैसे कि आप स्टोरी लगाते हो उस पर कौन-कौन लोग रिप्लाई कर सकते हैं उसे आप यहाँ पे सेलेक्ट कर पाओगे। जैसे एवरीवन करोगे तो कोई भी दोस्तों रिप्लाई कर सकता है। अगर दोस्तों पीपल आप बस जिसको फॉलो किए हो या फिर आपके जो फॉलोअर्स है उसे दोस्तों आप रिप्लाई का ऑप्शन देना चाहते हो तो वो सिलेक्ट कर सकते हो, नहीं तो आप चाहो तो ऑफ इसे कर सकते हो। दोस्तों अभी मैं आपको मेंशन सेटिंग भी दिखाने वाला हूँ, तो आप देखते रहो इस वीडियो को। यहाँ पे दोस्तों सेव, ठीक है, ये देखो आप चाहो अपने स्टोरी को गैलरी में सेव करना तो इसे दोस्तों आप यहाँ पे इनेबल कर सकते हो। जो भी दोस्तों आप स्टोरी लगाओगे वो ऑटोमेटिक आपकी गैलरी में सेव हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे नीचे है अलाउ शेयरिंग टू स्टोरी, ठीक है, ये सब कुछ ऑप्शन आपको मिल जाते हैं, बट ये उतना इम्पोर्टेंट नहीं है, सो मैं छोड़ता हूँ इसको। प्रोफाइल वाले ऑप्शन पे आएंगे। प्रोफाइल वाले ऑप्शन पे आने के बाद यहाँ पे आपको थ्री लाइन मिलेगा, ठीक है, आपको इस पर क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे सेटिंग वाला ऑप्शन जो मिलेगा, सेटिंग एंड प्राइवेसी, इस पर क्लिक कर लेना है। इस पर क्लिक करने के बाद इस तरीके का इंटरफेस आपको यहाँ पे मिलने वाला है। आपको सर्च बॉक्स में सर्च करना है मेंशन।
मेंशन जैसे ही सर्च करोगे तो ये दोस्तों आपको ऑप्शन मिलेगा टैग एंड मेंशन का, ठीक है। आपको यहाँ पे क्लिक कर लेना है। अब दोस्तों यहाँ पे मेंशन और टैग का सेटिंग मैं दिखा रहा हूँ आपको, ये भी दोस्तों काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। सो दोस्तों यहाँ पे देखो, सबसे पहले तो आपको ऑप्शन मिलता है हाउ कैन टैग यू, ठीक है। अगर आप ये दोस्तों अलाउ टैग्स फ्रॉम एवरीवन पे सेलेक्ट रहने देते हो तो कोई भी आपको टैग कर सकता है बहुत ही आसानी से। वही दोस्तों आपको यहाँ पे allow tag from people your follow, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे दोस्तों आप क्लिक कर देते हो तो जो भी जिससे भी आपने फॉलो कर रखा है या फिर जो भी आपके फॉलोअर्स हैं वही बस यहाँ पे दोस्तों टैग कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे है डोंट अलाउ, ठीक है, टैग्स, तो आप इस पे अगर क्लिक कर देते हो तो कोई भी आपको टैग नहीं कर पाएगा। तो ये है यहाँ पे। आ, उसके बाद दोस्तों यहाँ पे है मेंशन सेटिंग, सो इसमें भी सेम चीज़ है। अगर आप अलाउ मेंशन एवरीवन पे रखने रहने देते हो तो दोस्तों आपको कोई भी मेंशन कर सकता है। वही सेकेंड वाले को आप सेलेक्ट करोगे तो फॉलो या फिर फॉलोअर्स ही मेंशन कर पाएंगे, और डोंट अलाउ करोगे तो कोई भी मेंशन नहीं कर पाएगा। सो मैं एवरीवन पे रहने देता हूँ, फिर बैक आ जाते हैं। तो ये कुछ सेटिंग यहाँ पे भी था और कुछ बहुत ही शॉर्टकट सेटिंग मैं आपको दिखाता हूँ मेंशन करने का। अगर आपने जैसे आपको ये स्टोरी अपलोड किए हो और आप किसी को मेंशन करना चाहते हो, चाहते थे बट भूल चुके हो, फिर भी आप स्टोरी लगाने के बाद कैसे किसी को मेंशन करोगे वो मैं आपको दिखाता हूँ। स्टोरी पे क्लिक करना है, थ्री डॉट पे आना है, उसके बाद ऐड मेंशन का ऑप्शन यहाँ पे मिलेगा आपको। इस पे क्लिक करके आप जिसे भी मेंशन करना चाहो बस उसको यहाँ पे इस तरीके से सेलेक्ट करना है। ये टिक का ऑप्शन आ जाएगा, टिक कर देना है और दोस्तों ऐड का एक ऑप्शन नीचे में मिल जाएगा। ये देखो ऐड का ऑप्शन, इस पर आपको क्लिक करना है, ये दोस्तों मेंशन हो जाएगा। सो इसको स्किप करते हैं। उसके बाद फिर यहीं पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे सेंड टू पे क्लिक करके आप इसे दोस्तों किसी को सेंड कर सकते हो। तो ये था दोस्तों इंस्टाग्राम स्टोरी का कुछ बेसिक सेटिंग्स जो कि दोस्तों आपको सीख लेना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी था। तो आपको ये वीडियो कैसी लगी नीचे comment बॉक्स में comment करके ज़रूर बताना। साथ ही मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया है तो ये आइडिया फॉलो ज़रूर कर लेना। फ़िलहाल इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक ले जय हिंद जय भारत।